Welcome to next exam. आज है 12 मार्च 2024 और 12 मार्च 2024 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ल्ड प्लम्बिंग डे कब मनाया गया है? तो अभी 11 मार्च को वर्ल्ड प्लम्बिंग डे मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। जो प्लम्बिंग का वर्क होता है ये स्वच्छता के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो जो लोग प्लम्बिंग का वर्क करते हैं उनको सम्मानित करने के लिए हर साल 11 मार्च को ये वर्ल्ड प्लम्बिंग डे मनाया जाता है। अच्छा, 1 मार्च को शून्य भेदभाव दिवस और विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया गया। 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस और विश्व श्रवण दिवस मनाया गया। 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया गया। 6 मार्च को घाना स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। 7 मार्च को जन औषधि दिवस मनाया गया। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया और 10 मार्च को सीआईएसएफ का स्थापना दिवस और अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस मनाया गया। तो मार्च में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए। अच्छा, कल ही मैंने आपको बताया था कि सीआईएसएफ की स्थापना 1969 में हुई और कल ही Telegram पर एक क्विज मैंने पोस्ट किया और उस क्विज में ये क्वेश्चन पूछा था कि सीआईएसएफ की स्थापना कब हुई, तो सिर्फ 48% लोग ही इसका आंसर सही दे पाए, जबकि कल ही मैंने बताया। इतनी जल्दी अगर आप भूलोगे तो बहुत जल्दी सारी चीज़ें आप भूल जाओगे, इसलिए इनकी आप प्रैक्टिस किया करो जिससे कि ये चीज़ें ना भूलो। अब मैंने Telegram पर इस तरह से क्विज पोस्ट करना शुरू कर दिया है, तो अगर आप Telegram यूज करते हो तो Telegram पर next exam सर्च करो और आपको ये Telegram पर next exam का ऑफिशियल चैनल मिल जाएगा, इसे आप ज्वाइन कर लो। यहाँ पे आपको सारी पीडीएफ डेली मिलती रहेंगी और क्विज भी मिलते रहेंगे, जिससे कि आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते रहो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने परिवारों के उत्थान के लिए निंगल नालामा योजना शुरू की है? तो अभी तमिलनाडु सरकार ने निंगल नालामा योजना शुरू की। तो उस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। निंगल नालामा योजना ये सभी परिवारों को समर्थन देने और वर्तमान पहलों का प्रभावशाली आकलन करने के लिए है। अब तमिलनाडु, तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अभी तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने एक राष्ट्र एक चुनाव और परिसीमन प्रक्रिया के खिलाफ प्रस्ताव पेश किया आदिवासी महिला श्रीपति तमिलनाडु की सिविल जज बनी है। हुंडई और आईआईटी मद्रास तमिलनाडु में हाइड्रोजन इनोवेशन वैली स्थापित करेंगे। और टाटा पावर ने तमिलनाडु में सत्तर हजार करोड़ रुपए के निवेश की घोषणा की है। अच्छा, तमिलनाडु में जल्लीकट्टू का आयोजन किया जाता है, आदिपुरम त्योहार मनाया जाता है। तमिलनाडु ने तमिल थाई वस्तु को अपना राजकीय गीत घोषित किया है। और तमिलनाडु में सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है जिसे अभी टी एक्स टू अवार्ड मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ ने 500 किलोमीटर रेंज वाली अग्नि फाइव मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ किया है? तो डीआरडीओ ने इस अग्नि फाइव मिसाइल का सफल परीक्षण उड़ीसा के वेलर द्वीप पर किया है। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और आपको पता है जो वेलर द्वीप है उसका नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। और ये जो अग्नि फाइव मिसाइल है ये एम आई आर वी है। एम आई आर वी यानी कि multi independently targetable re entry vehicle. ये एक बार में अलग-अलग टारगेट को टारगेट कर सकती है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? रघुवर दास। अभी केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने उड़ीसा के संबलपुर में भारत के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन किया है। उड़ीसा सरकार ने स्वयं योजना लॉन्च की। उड़ीसा में गुप्तेश्वर वन को जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया है। और उड़ीसा की रेड आंट चटनी, जिसे स्थानीय भाषा में काई चटनी कहते हैं, इसे जीआई टैग मिल गया है। अच्छा, उड़ीसा में है वेलर द्वीप। वेलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया। उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है, गोल्डन बीच है, सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलबन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बाईसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिरमठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक है। चिल्का लेक भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ महात्मा बुद्ध कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया गया? तो महात्मा बुद्ध कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, इसका शिलान्यास मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कुशीनगर में किया है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। महात्मा बुद्ध कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, ध्यान रखना, इसका शिलान्यास मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कुशीनगर में किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल फोन उत्पादक बना है? तो अभी अपना देश भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल फोन उत्पादक बना। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। पहले नंबर पे चाइना है और दूसरे नंबर पे अपना देश भारत पहुंच गया है। अब अपना देश भारत दूसरे नंबर पे पहुंचा है तो भारत की पहली महिला रोबोट व्योमित्र अंतरिक्ष में उड़ान भरेगी। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में अपना देश भारत पचासीवें नंबर पर आया, यानी कि भारत का जो पासपोर्ट है वो पिचासीवें नंबर पर है।
डेनमार्क ने भारत में हरित ईंधन गठबंधन की शुरुआत की। भारत श्रीलंका के पर्यटन स्रोत के रूप में शीर्ष पर रहा है। दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा वैश्विक इस्पात उत्पादक भारत बना है और भारत स्क्वायर किलोमीटर एरे वेधशाला परियोजना में शामिल हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में न्यायमूर्ति सत्येंद्र सिंह को किस राज्य का लोकायुक्त नियुक्त किया गया? तो न्यायमूर्ति सत्येंद्र सिंह, इनको अभी मध्य प्रदेश का लोकायुक्त नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये है न्यायमूर्ति सत्येंद्र सिंह और इन्हीं को मध्य प्रदेश का लोकायुक्त नियुक्त किया गया। अब मध्य प्रदेश, तो ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल, और भोपाल में है भोजताल। मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? मोहन यादव। और मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मंगू भाई सी पटेल। अभी भारत के सबसे बुजुर्ग स्लॉथ भालू बबलू का भोपाल के चिड़ियाघर में निधन हुआ। मध्य प्रदेश में देश की पहली स्वस्थ और स्वच्छ फूड स्ट्रीट प्रसादम का उद्घाटन किया गया। मध्य प्रदेश की कैबिनेट ने रानी दुर्गावती अन्न प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दी है। अच्छा, मध्य प्रदेश में कान्हा, बांधवगढ़, माधव, संजय, पन्ना और सतपुड़ा नेशनल पार्क हैं। ये मध्य प्रदेश के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मिस वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो अभी नीता अंबानी को मिस वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो उस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नीता अंबानी, इन्हीं को मिस वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ तीन दिवसीय पूसा कृषि विज्ञान मेला शुरू हुआ है? तो अभी झारखंड में तीन दिवसीय पूसा कृषि विज्ञान मेला शुरू हुआ। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये झारखंड के सिमडेगा में शुरू हुआ है। अब झारखंड, तो ये है मैप में झारखंड। झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची। झारखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? चंपई सोरेन। और झारखंड के गवर्नर कौन है? सीपी राधाकृष्णन। अभी झारखंड सरकार ने विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना शुरू करने की घोषणा की है। जस्टिस प्रदीप कुमार को झारखंड उच्च न्यायालय में स्थायी न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया। झारखंड सरकार ने आदिवासियों और दलितों के लिए वृद्धावस्था पेंशन की आयु को घटाकर 50 वर्ष कर दिया है। और प्रधानमंत्री मोदी ने 10,000 में जन औषधि केंद्र का उद्घाटन झारखंड के देवघर में किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने असम और किस राज्य को जोड़ने वाली सेला टनल का उद्घाटन किया? तो प्रधानमंत्री मोदी ने अभी असम और अरुणाचल प्रदेश को जोड़ने वाली सेला टनल का उद्घाटन किया। तो उस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
अब अरुणाचल प्रदेश, तो ये है मैप में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश की चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। और अरुणाचल प्रदेश की गवर्नर कौन है? के टी परनायक। अभी 100% घरेलू नल जल कनेक्शन हासिल करने वाला पहला उत्तर पूर्वी राज्य अरुणाचल प्रदेश बना। Tawangchu Tides international kayaking championship 2024 ये अरुणाचल प्रदेश में आयोजित हुई। और अरुणाचल प्रदेश के तीन प्रोडक्ट को भी जीआई टैग मिला था, जिसमें एक है आदि केकेर, ये अदरक है, हस्त निर्मित कालीन जो अरुणाचल प्रदेश में तिब्बती लोग रहते हैं वो बनाते हैं, और एक बांचो शिल्प, इसे भी जीआई टैग मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे सीवीसी यानी कि सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के सतर्कता आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया? तो सीवीसी में सतर्कता आयुक्त अभी श्री ए एस राजीव को नियुक्त किया गया। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं श्री ए एस राजीव और इन्हीं को सीवीसी में सतर्कता आयुक्त नियुक्त किया गया। अच्छा, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का सदस्य अभी आशा लकड़ा को नियुक्त किया गया। बैंक ऑफ इंडिया का गैर कार्यकारी अध्यक्ष एम आर कुमार को नियुक्त किया गया। और एस ए पी ये एक क्लाउड सॉफ्टवेयर कंपनी है, इसने मनीष प्रसाद को भारतीय उपमहाद्वीप में प्रेसिडेंट और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री नारायण राणे ने किस राज्य में एमएसएमई प्रौद्योगिकी केंद्र की आधारशिला रखी है? तो केंद्रीय मंत्री हैं नारायण राणे, इन्होंने अभी महाराष्ट्र में एमएसएमई प्रौद्योगिकी केंद्र की आधारशिला रखी। तो उस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब महाराष्ट्र, तो ये है मैप पे महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? मुंबई। महाराष्ट्र की चीफ मिनिस्टर कौन है? एकनाथ शिंदे। और महाराष्ट्र की गवर्नर कौन है? रमेश बैस। अभी महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2024 डॉक्टर प्रदीप महाजन को मिला है। महाराष्ट्र सरकार ने स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में एआई के उपयोग के लिए गूगल के साथ समझौता किया। महाराष्ट्र सरकार ने मुख्यमंत्री वयोश्री योजना शुरू करने का फैसला किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने द कॉन्स्पिरेसी नामक पुस्तक का अनावरण किया? तो श्रीलंका के पूर्व राष्ट्रपति हैं गोटबया राजपक्षे, इन्होंने एक पुस्तक का अनावरण किया जिसका नाम है द कॉन्स्पिरेसी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इन्होंने इस पुस्तक में ये डिक्लेयर किया है कि जब ये राष्ट्रपति थे तो चाइना के साथ कुछ कॉन्स्पिरेसी की वजह से इनको राष्ट्रपति के पद से हटाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे नीदरलैंड के इरास्मस पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? तो नीदरलैंड के इरास्मस पुरस्कार 2024 से अभी अमिताभ घोष को सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
ये हैं अमिताभ घोष, इनको पद्मश्री पुरस्कार मिल चुका है और अब इनको नीदरलैंड के इरास्मस पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। अच्छा, अभी भारत को खसरा और रूबेला चैंपियन पुरस्कार मिला है। मिस वर्ल्ड 2023 का खिताब क्रिस्टलीना पिस्कोवा ने जीता है। जोया अख्तर और अस्मा खान ने इंडिया यूके अचीवर्स ऑनर्स जीता। बॉब जॉन्स पुरस्कार के लिए टाइगर वुड्स को चुना गया। रिकेन यामामोटो, इन्होंने 2024 प्रित्जकर पुरस्कार जीता। अच्छा, कल भी Telegram पर ये क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था कि प्रित्जकर पुरस्कार ये किस क्षेत्र में दिया जाता है, जबकि ये मैंने आपको बताया था, सिर्फ दो दिन पहले ही बताया है। प्रित्जकर पुरस्कार इसे आर्किटेक्चर का नोबल कहते हैं, यानी कि वास्तुकला के क्षेत्र में ये दिया जाता है। इस बार यानी कि 2024 में ये रिकेन यामामोटो को मिला है। और ये भी मैंने आपको बताया था कि सबसे ज्यादा प्रित्जकर पुरस्कार जापान के लोगों ने जीता है। फिर भी बहुत सारे स्टूडेंट का आंसर गलत था। मैंने सिर्फ इतना पूछा था कि प्रित्जकर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है। ध्यान रखना, वास्तुकला के क्षेत्र में दिया जाता है। मैं आपको ये सारी चीज़ें बताता रहूंगा और अगर आप इनकी प्रैक्टिस नहीं करोगे तो इनको आप भूल जाओगे। इसलिए अब मैंने Telegram पे जो क्विज पोस्ट करना शुरू किया है उसे आप अटेम्प्ट करना शुरू करो और इन चीज़ों को लंबे समय तक याद रखो। अच्छा, शशि थरूर को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Chevalier de la Legion d'Honneur से सम्मानित किया गया। फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है Chevalier de la Legion d'Honneur. इससे प्रधानमंत्री मोदी को भी सम्मानित किया गया है और इससे टाटा सन्स के चेयरमैन एन चंद्रशेखरन को भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में प्रधानमंत्री मोदी ने लाचित बोरफुकन की 125 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया? तो असम में अभी प्रधानमंत्री मोदी ने अहोम साम्राज्य के प्रसिद्ध सेना कमांडर लाचित बोरफुकन की 125 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं अहोम साम्राज्य के प्रसिद्ध सेना कमांडर लाचित बोरफुकन और इन्हीं की ये प्रतिमा है। इसका अनावरण प्रधानमंत्री मोदी ने किया। अब असम, तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। और असम के गवर्नर कौन है? गुलाब चंद कटारिया। अभी प्रधानमंत्री मोदी ने गुवाहाटी में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के चौथे संस्करण का उद्घाटन किया था और इस बार के खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का शुभंकर था अष्टलक्ष्मी। अच्छा, काजी नेमू को असम के राजकीय फल के रूप में मान्यता दी गई।
असम की कैबिनेट ने जादुई उपचार पर प्रतिबंध लगाने वाले विधेयक को मंजूरी दी है। अच्छा, असम में काजीरंगा नेशनल पार्क है और अभी प्रधानमंत्री मोदी ने काजीरंगा नेशनल पार्क विजिट भी किया है। तो अब अगर कोई EXAM में क्वेश्चन बनेगा असम से तो काजीरंगा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, तो ध्यान रखना काजीरंगा नेशनल पार्क असम में है। असम में मानस, ओरंग, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई नेशनल पार्क भी हैं। अच्छा, असम में कौन कौन से लोक नृत्य फेमस हैं? कट्टी बिहू, बगुरुम्बा, भोरताल और झुमुर, ये असम के प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर भारत के पहले सरकारी होम्योपैथिक कॉलेज की स्थापना कहाँ होगी? तो उत्तर भारत के पहले सरकारी होम्योपैथिक कॉलेज की स्थापना ये जम्मू कश्मीर के कठुआ में होगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में बिचोम किस राज्य का सत्ताईसवां जिला बना? तो अरुणाचल प्रदेश का सत्ताईसवां जिला बना है बिचोम, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में कौन शीर्ष पर पहुंचा है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर NEXT EXAM सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम और एक्स पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram और एक्स पर Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.